नमस्कार प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? Sevarth Classes में आप सबों का स्वागत है। बहुत ही गर्मी का प्रचंड प्रकोप बढ़ा हुआ है, ठीक है, और सभी को एसी कूलर लगाया करें और वृक्ष का रोपण ना करें तो देखिए और इससे भी ज़्यादा गर्मी बढ़ जाएगा। इसलिए वृक्षारोपण की ओर सभी कोई ध्यान दें। वृक्ष अगर होगा तो ये धरती होगा, ये प्रकृति होगा, ठीक है, नहीं तो विनाश बहुत ही करीब है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सिल क्या है भैया, तो Sitting Arrangement में, Reasoning में, ठीक है, <clears throat> दो दिन नहीं आ पाए थे, मेरा भी सेहत थोड़ा गड़बड़ा गया था। आइए फिर से चालू करते हैं। हमने क्या करा रखा था Sitting Arrangement में, हमने बताया कि कुछ लोग सेंटर की ओर मुख करके बैठे हुए हैं, ठीक है, तो क्रियाएं कैसी होंगी। अब यही लोग जो है सेंटर की ओर ना बैठ के सेंटर के बाहर की ओर मुख करके बैठ रहे हैं, ठीक है, सेंटर के बाहर की ओर मुख करके बैठ रहे हैं, तो समझिए उसके बाद फिर दोनों को मिक्स करेंगे, ठीक है। आइए हम लोग पहले इसको समझेंगे बढ़िया तरीके से Sitting Arrangement को, उसके बाद हम लोग प्रश्नों पर आएंगे, ठीक है, चाहे जितना भी समय इसमें लग जाए। बहुत ही मजा आना है। एक बार अगर आपने पूरा क्लास अटेंड कर लिया Sitting Arrangement का तो फिर एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। देखिए इसका क्षेत्र बहुत व्यापक है, हर एक एग्जाम में आता, हर एक एग्जाम में आना ही आना है, ठीक है। अब क्या है, ए है, बी है, सी है और डी है, चार ही लोग हैं। चलिए चार लोग सभी आपस में, ये इसके आमने सामने, ये इसके आमने सामने, ठीक है, जब चार लोग हैं तो आमने सामने होंगे ही होंगे, ठीक है। अब क्या है, मान लीजिए कह रहा हो ए के दाएं बी है, ठीक है, सी, सी जो है ए का पड़ोसी नहीं है। चलिए ये दो कथन ही आपका पूरा क्वेश्चन को व्याख्यान कर देता है कि अब लोग इस गोल टेबल पर जो है round table पर कैसे बैठेंगे और शर्त क्या है भैया, तो ए बी सी डी केंद्र के बाहर की ओर, केंद्र के विपरीत देख रहे हैं, केंद्र के विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में देख रहे हैं, ठीक है, यानी इसको कह सकते हैं बाहर की ओर देख रहे हैं, केंद्र के विपरीत दिशा में देख रहे हैं, यानी कि केंद्र ये है, विपरीत दिशा ये बाहर की ओर हो गया। तो आप जो समझें, जो क्वेश्चन में होगा वैसे आपको समझना है, ठीक है। केंद्र की ओर कह रहा हो, वृत्त सर्किल के केंद्र की ओर, टेबल के केंद्र, गोल round table के केंद्र की ओर, गोलाकार आवृत्ति के केंद्र की ओर कह रहा हो, या बाहर की ओर कह रहा हो, बाहर की ओर यानी विपरीत दिशा की ओर। तो हर एक चीज को ध्यान में रखना होगा आपको, ठीक है ना। <clears throat> तो यहाँ से समझिए बात को, कहा जा रहा है ए के दाएं बी है। अब आप इस टेबल में कहीं भी ए रख लीजिए, चलिए हम यहीं पर नीचे ए रखते हैं, ए यहाँ पर ए है हमारा, ठीक है। अब अगर ये केंद्र की ओर देख रहा होता तो वो हमारा डायरेक्शन हो जाता, जो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा है, ये जो बता रहा है आपका या हमारा, वो डायरेक्शन ही इसका जो केंद्र की ओर मुख की ओर का दिशा होता। जैसे केंद्र की ओर मुख की ओर होता, कहता ए के दाएं, तो ए के दाएं ये मेरा राइट हैंड जिधर जा रहा है उधर हो जाता, यानी एंटी क्लॉकवाइज, और कहता बाएं है तो क्लॉकवाइज हो जाता, ये बाएं क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज बाएं अर्थ, ठीक है। लेकिन यहाँ हो क्या गया भाई, तो अब कह रहा है केंद्र के विपरीत दिशा में देख रहा है, यानी कि बाहर के ओर देख रहा है, ठीक है। उल टेबल को उल्टा करके ऐसे करके बैठा हुआ है, लेकिन आपको सॉल्व इधर करना होगा, ठीक है। तो सारी क्रियाएं जस्ट उल्टा हो जाएगा, जो आपका दायां रहेगा वो इसका बायां हो जाएगा, ठीक है। अपोजिट, आपके अपोजिट में वो देख रहा है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है आपको, बस जो आपका दायां है उसको इसका बायां मान लेना है, और जो इसका जो आपका बायां है वो इसका दायां मान लेना है। तो कहा क्या जा रहा है, ए के दाएं बी है, ए के दाएं बी है, तो इसके अनुसार कहा जा रहा है, तो दाएं की चर्चा हो रहा है, यानी जस्ट अपोजिट मान लीजिए, आपका क्या हो जाएगा बाएं, केंद्र के बाहर की ओर देख रहा हो तो बाएं हो जाए, आपका बाएं इसका दाएं, तो ए के दाएं बी है तो आपका बाएं हो जाएगा, तो ए के बाएं यानी कि क्लॉकवाइज यहां पे बी हो जाएगा, ठीक है। ये आपका बाएं, हमारा बाएं, लेकिन इस बाहर की ओर देखने वाले व्यक्ति एक है दाएं हो जाएगा, ठीक है। देखिए हम लोग पलट गए, हम बाहर आ गए, अब इस साइड आ गया कि नहीं, आ गया ना भाई, क्लॉकवाइज है कि नहीं, पलट जाएगा डायरेक्ट, ये पलट जाएगा। घड़ी क्या हो गया, ऐसे जा रहा है, है ना, ये देखो ऐसे, तो जस्ट अपोजिट हमारा हो जाता है, जो अपने दिशा की ओर जो सॉल्वर है उसके अपोजिट दिशा में कहलाता है। यानी कुछ नहीं इसमें एक्स्ट्रा दिमाग लगाना है, जब भी कह दे बाहर की ओर तो अपने से अपोजिट जो आपकी दिशा है उसका विपरीत इसको मानना होगा। ए के दाएं भी है तो आपको जस्ट उल्टा करना, ए के दाएं की चर्चा कर रहा है तो आप ए के बाएं लेते जाइए, यानी आप अपने अनुसार देखिए वो क्वेश्चन सही से सॉल्व हो जाएगा। तो ए के बाएं भी है तो बाएं लेते आए क्लॉकवाइज, ठीक है, क्लॉकवाइज ऐसे भी आप यहाँ पर खड़ा है तो ये ए के बाएं दिशा की ओर है, ठीक है। अब आगे आइए, सी ए का पड़ोसी नहीं है, सी जो है इस ए का ये पड़ोसी नहीं है, यानी यहाँ पर सी नहीं होगा, तो कौन हो जाएगा, सी यहाँ पर हो जाएगा, और यहाँ पर कौन हो जाएगा, जो बच गया वो डी, यानी कि चार लोग हैं ही, तो दो लोग फिक्स हो गए, तीसरा कह रहा यहाँ नहीं होगा तो कौन होगा, चौथा होगा, जो बच गया वो होगा यहाँ पर, और तीसरा कहाँ हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, जो स्थान खाली पड़ा हुआ है। अब देखिए, समझिए बात को, पूछेगा प्रश्न में, क्वेश्चन में क्या कहेगा भाई, सी का संबंध ए से क्या है बताएं, ठीक है, सी का संबंध ए से क्या है ये बताएं कहा जा रहा है। यानी कि अब आपको चार ऑप्शन दिए हुए रहेंगे, इसके अनुसार अब जो फिट ऑप्शन होगा उसका आपको सॉल्यूशन में आंसर करना होगा। देखिए ये क्या है, हम लोग बाहर की ओर की चर्चा यहाँ पर है, बाहर की ओर केंद्र के विपरीत दिशा में देख रहा है, तो सी और ए, सी का संबंध ए से, यानी ए से जिससे कहा जा रहा हो उससे हमें देखना है किसका संबंध, तो सी का संबंध। तो अगर ये अंदर की ओर रहता तो अपने दिशा की ओर, ए के दाएं दूसरा, ए के दाएं दूसरा, अच्छा ये एग्जैक्ट है, बाएं भी दूसरा है और दाएं भी दूसरा है, जब बाहर की ओर ना रह के अंदर की ओर होता। तो चूंकि यहां पर चार लोग हैं, चूंकि यहां पर चार लोग हैं तो ये बाहर भी है तो भी दाएं दूसरा और बाएं दूसरा, क्योंकि इधर से भी काउंट करें एक दो, इधर से भी काउंट करेंगे एक दो आ जाएगा। तो ऑप्शन में जो आपके पास होगा एक के दाएं दूसरा, एक के बाएं दूसरा, वो आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन यहीं पर थोड़ा सा ट्विस्ट हो जाए कि डी का संबंध, इस डी का संबंध ए से क्या है, इस डी का संबंध ए से क्या है। अब देखिए इधर से अगर जाते हैं तो ये क्या है, पहला है, और इधर से जाएंगे तो तीसरा हो जाएगा, ठीक है। क्लॉकवाइज जाएंगे, क्लॉकवाइज जाएंगे तो ये तीसरा है, और एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे तो पहला है, ए के तुरंत बाद, या तो फिर ए से तीसरा क्या। तो आप यहां पर कैसे चल रहे हैं, क्लॉकवाइज, और जब केंद्र के विपरीत दिशा में देख रहा हो तो क्लॉकवाइज क्या हो जाएगा आपका, तो क्लॉकवाइज हो जाएगा दाएं और एंटी क्लॉकवाइज बाएं, ठीक है। तो देखिए समझिए बात को, अगर अपने हम खुद को देखें यानी कि केंद्र की ओर देख रहे हैं तो केंद्र की ओर से ये जो है आपका दाईं ओर पहला है, ए के दाईं ओर पहला डी, यानी कि इस प्रश्न के अनुसार जो केंद्र के विपरीत दिशा की ओर कहा जा रहा है यानी उसका उल्टा आप मान लेंगे कि ए के बाईं ओर पहला, ए के बाईं ओर पहला, या तो तुरंत ए के बाईं ओर, ठीक है। या तो आप क्लियर कंसेप्ट रखिए, क्लॉकवाइज हो जाएगा भैया तो दाएं हो जाएगा, और एंटी क्लॉकवाइज अगर लेंगे तो वो बाएं होगा, ठीक है। क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज दाएं, एंटी क्लॉकवाइज तो बाएं, है ना। क्यों, किस केस में, तो केंद्र के विपरीत दिशा की ओर यानी कि बाहर की ओर देख रहा हो, वृत्ताकार टेबल की ओर ना देख रहा हो, बाहर की ओर देख रहा हो तो उल्टा हो जाएगा। जैसे केंद्र की ओर देखता है तो क्लॉकवाइज बाएं होता है और एंटी क्लॉकवाइज दाएं होता है। और वही उल्टा अगर बाहर की ओर देख रहा हो, केंद्र की ओर ना देख रहा हो, बाहर की ओर देख रहा है तो उल्टा हो जाएगा। क्लॉकवाइज जो यहाँ पर आपका बाएं होता था यहाँ पर दाएं हो जाएगा, बाहर की ओर में क्लॉकवाइज दाएं और एंटी क्लॉकवाइज बाएं हो जाएगा। तो अगर इस संबंध में पूछे कि डी का संबंध ए से क्या है तो यहां पर क्या कहलाएगा भाई, तो ए के बाएं पहला, या तो तुरंत ए के बाएं, ए के बाएं तुरंत, या तो फिर ए के दाएं तीसरा, ए के दाएं तीसरा, ठीक है, ए के दाएं तीसरा, ठीक, कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए समझ में आ गया होगा। तो यही होता है क्या भैया, तो बाहर का कंसेप्ट, बाहर में क्या हो गया, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज दायां, एंटी क्लॉकवाइज बाएं, और सर्टेन किसी से संबंध लेकर ही ये सारी क्रियाएं की जाती हैं, ठीक है।
अब चलिए हम लोग इसको मिक्स करते हैं थोड़ा सा। ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है, ठीक है। छह लोग हैं, कुछ लोग केंद्र की ओर देख रहे हैं, केंद्र की ओर मुंह किए हुए बैठे हैं की ओर, तथा कुछ लोग बाहर की ओर, बाहर की ओर, ठीक है, कुछ लोग बाहर की ओर देख रहे हैं। तो अब ये क्या हो गया भैया, तो ये मिक्स केस हो गया, इसमें दोनों तरह के लोग बैठे हुए हैं। एकदम फिट मार देने वाला गर्मी है, ठीक है ना, बच के रहिएगा थोड़ा। नाइट में भी इतना गर्मी है, जबकि सूर्य ढल चुके हैं, सूर्य महाराज डूब चुके हैं, तब पानी का नामो निशान नहीं है, वर्षा होने का नाम नहीं ले रहा है, और उसके कारण हम लोग इस वक्त हम लोग ही हैं। क्यों भैया? तो पेड़ लगाते नहीं हैं, पेड़ काटते हैं वैरायटी वैरायटीदार फर्नीचर के प्रयोग के लिए, ठीक है ना। नक्काशी चाहिए लोगों को, एसी चाहिए, एसी ओजोन परत में छेद करेगा, है कि नहीं। आइए, हमारे यहाँ भी लगा हुआ है, ऐसा बात नहीं है। देखो अब क्या है, कंडीशन समझना है। ये टेबल है, अंडाकार है टेबल, कोई दिक्कत नहीं है। छह लोग हैं, आठ लोग भी हो सकते हैं, दस लोग भी हो सकते हैं। लोगों की संख्या से हमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। लोगों की संख्या बढ़ रही है मतलब क्वेश्चन हाई लेवल की ओर जा रहा है और आपका समय बर्बाद करने के लिए रेडी हो रहा है, ठीक है। आ, इसका कोई प्रॉपर नियम कानून नहीं है कि ट्रिक है, इकाई अंक देख लेंगे, दहाई अंक देख लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। इसको समझना पड़ेगा, कंसेप्ट क्लियर करना पड़ेगा। क्या भैया? तो यही दाएं बाएं का कंसेप्ट, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, कोई बाहर देख रहा है, कोई भीतर देख रहा है। अब देखो भाई, यहाँ पर छह लोग हैं, यहाँ पर कहीं पर नहीं कहा जा रहा है कि कौन बाहर है कौन भीतर है, तो क्वेश्चन में तो होगा ही। एक का मुख बाहर की ओर है, ठीक है, जो सी का पड़ोसी है, जो अंदर की ओर देख रहा है। देख, ऐसा ही प्रश्न आएगा, ठीक है, ऐसा ही आपके सामने कथन दिया रहेगा। ए का मुख बाहर की ओर है जो सी का पड़ोसी है, जो अंदर की ओर देख रहा है, ठीक है। इसे क्या समझ रहे हैं, देखिए ए जो है ना भैया, कहीं भी ए को रख लीजिए, ए बाहर की ओर देख रहा है, ए बाहर की ओर देख रहा है, और सी जो है, ये जो है ना ए, वो सी का पड़ोसी है, सी का पड़ोसी है, तो सी यहाँ पर भी हो सकता है और यहाँ भी हो सकता है, कोई डिफिनिट नहीं किया हुआ है, कथन में नहीं बता रहा है, तो हो सक, लेकिन ये निश्चित है कि सी जो है अंदर की ओर देख रहा है, सी जो है अंदर की ओर देख रहा है, ये इसमें निश्चित कर दिया, ठीक है। अब देखिए सी के बाएं दूसरा डी है, सी के बाएं दूसरा डी है, आपके सामने कथन आ गया। तो देखिए सी के बाएं दूसरा, यहां अगर ये अंदर की ओर है तो सी के बाएं दूसरा यहां भी डी हो सकता है, और यहां पर भी इसके बाएं, तो ऐसी क्लॉकवाइज चलेंगे, भीतर सी का मुंह क्या है, अंदर की ओर है, बाहर की ओर नहीं है, तो यहां भी डी हो सकता है, ठीक है, दोनों जगह डी हो सकता है। अगर सी यहां होगा तो डी यहां होगा, ठीक है, और अगर सी यहां पर होगा तो डी यहां पर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब क्या कह रहा है देखिए, देखिए प्रश्न कैसे कैसे घुमा के रहते हैं। डी का मुख बाहर की ओर है जो ई का पड़ोसी है, देखिए समझिए, डी का मुख बाहर की ओर है जो ई का पड़ोसी है। अगर यहां पर डी होगा तो यहां पर ई हो जाएगा, क्योंकि इधर तो है नहीं, तो यहां पर ई हो जाएगा। ये डी होगा तो यहां पर ई रहेगा या यहां पर ई रहेगा। देखिए सर्टेनिटी नहीं है, इसलिए दो दो नक्शे बन सकते हैं, तीन तीन नक्शे बन सकते हैं। इसी चीज को आपको समझना होगा, इसी चीज को आपको क्लियर करना होगा, ठीक है। जब तक ये चीजें समझ में नहीं आएगा कि आप बैठा कैसे रहे हैं, आप सर्कल का निर्माण यानी उस round table पर लोगों को कैसे बैठा रहे हैं, क्या आपका जो अरेंजमेंट है वो क्रम जो है वो सही है कि नहीं, जब तक ये क्रम सही नहीं होगा तब तक जो है आपका सॉल्यूशन सही से नहीं हो पाएगा। पहले क्या होता था, एक ही क्वेश्चन से दस दस जो है, दस नहीं तो कम से कम पांच जो है कोई एक अरेंजमेंट दे दिया उसी से पांच क्वेश्चन पूछ देता था। लेकिन अब क्या हो गया है वर्तमान दौर में, हर एक अरेंजमेंट के पीछे एक क्वेश्चन है, मैक्सिमम टू क्वेश्चंस, उससे ज्यादा नहीं। हर एक अरेंजमेंट के पीछे वन और टू क्वेश्चन, उससे ज्यादा नहीं है। पहले पांच पांच क्वेश्चन तक पूछे जाते थे, ठीक है। फिर कोई क्लॉज इसमें लगा देगा, फिर कोई क्लॉज इसमें लगाएगा। डी का मुख क्या कह रहा भाई, तो बाहर है, डी जो है ना वो बाहर की ओर है जहां भी रह रहा है। अब समझो, ई जिसका मुख अंदर की ओर है, है ए के बाएं दूसरा है। समझिए बात को। ई जो है क्या कह रहा है, ई का जिस ई जिसका मुख जो है अंदर की ओर है, यानी ई का मुख जो है अंदर की ओर होगा, यहां हो ई चाहे यहां हो ई हो ई, लेकिन उसका मुख अंदर की ओर होगा यानी केंद्र की ओर होगा। अब क्या है, ए जो है ए के बाएं दूसरा है, तो ए का मुख बाहर की ओर है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज इसका क्या हो जाएगा भाई, तो बायां हो जाएगा और क्लॉकवाइज दायां। जब केंद्र की ओर मुख होता है तो क्लॉकवाइज आपका बायां रहता है और एंटी क्लॉकवाइज दायां। वही केंद्र के बाहर की ओर मुख है यानी कि अपोजिट में है तो क्लॉकवाइज आपका दायां हो जाता है और एंटी क्लॉकवाइज बायां। तो ए है, ए के बाएं दूसरा है यानी एंटी क्लॉकवाइज, तो ए के बाएं दूसरा एक दो, यानी ई जो है आपका यहां होगा जिसका मुख अंदर की ओर है। तो इससे एक चीज डिफाइन हो गया। देखिए इधर तो हो नहीं सकता है, इधर तो हो नहीं सकता है क्योंकि ये तो दाएं चला जाएगा। अब एक चीज डिफाइन हो गया, डी की स्थिति आपकी स्पष्ट हो जाएगी कि डी कहां पर होना है, डी कहां पर होना है। जैसे ही डी पता चलेगा आपका सी पता चल जाएगा, क्योंकि सी और डी आपस में लिंक है, ई और डी आपस में लिंक है और ए और ई आपस में लिंक है, सभी आपस में लिंक अप होते हैं, तभी जाकर एक परफेक्ट अरेंजमेंट तैयार हो पाता है, ठीक है। तो अब अगर यहां पर ई है तो ये डिफिनिट हो गया कि आपका डी यहां पर होगा, यहां पर डी नहीं होगा, यहां पर डी नहीं होगा। क्यों भाई? तो डी जो है ई का पड़ोसी है, डी जो है इस ई का पड़ोसी है, यानी यहां पर होगा तभी तो यहां पर डी होगा तभी तो, क्यों भैया? तो डी का भी शर्त है, डी का भी शर्त है, सी के बाएं दूसरा डी है, सी के बाएं दूसरा डी है, तो कहां पर सी होगा कि बाएं दूसरा डी हो जाएगा भाई? तो सी का मुख क्या है? भीतर की ओर है, सी का मुख भीतर की ओर है, और अगर सी यहां होगा तभी डी यहां होगा, तो सी यहां का यहां पर हो जाएगा। सी का मुख क्या कहा जा रहा है? तो अंदर की ओर देख रहा है सी, तो सी यहां से हट जाएगा। देखिए जैसे जैसे अपने कदम बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हम लोग सॉल्यूशन के करीब पहुंचते जाएंगे, तो ई भी यहां से हट गया भाई, ठीक है। अब क्या है आपका चार तो तैयार हो गया, अब पांचवा छठा आपका जो मर्जी है वो रख लो भाई। क्या रखना है आपका, क्या है? एफ ई का पड़ोसी है, ई का पड़ोसी है जो बाहर देख रहा है, ठीक है। ई एफ जो है ई का पड़ोसी है, तो पड़ोसी के लिए एफ को यहां पर रखना होगा हमें, तभी तो इधर डी है तो इधर एफ हो गया। अब देखिए क्या है भाई, तो ये बाहर की ओर देख रहा है, एफ बाहर की ओर देख रहा है, तो आपका इकलौता क्या बच गया, A B A C D E F हो गया, तो बी बच गया इकलौता यहां पर है। तो एक चीज आप गौर कीजिए, आपका प्रश्न में एक चीज और होगा कि तीन लोग जो है ना, तीन लोग अंदर देख रहा है और तीन लोग बाहर देख रहा है, ऐसा आपके प्रश्न में सेटिंग रहता है, ठीक है। तो आपका या तो फिर अगर ऐसा नहीं कहे तीन लोग अंदर और बाहर देख रहा है, तो बी के बारे में अवश्य कुछ कहेगा कि या तो सी का जो पड़ोसी है वो अंदर की ओर देख रहा, या सी और डी के बीच में जो है वो अंदर की ओर देख रहा, ऐसा कुछ देगा, ठीक है। तो ये अंदर की ओर हम इसको दिखा दे रहे हैं, इसका कंडीशन यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा। अब इसके आधार पर सबों का अरेंजमेंट कर लीजिए। जब आपके सामने ये अरेंजमेंट तैयार हो जाता है उसके बाद सॉल्यूशन में कहीं कोई परेशानी नहीं है, सारी समस्याओं का जड़ यही है। अगर ये सॉल्व हो गया, ये डायग्राम तैयार हो गया, ये अरेंजमेंट तैयार हो गया, तो सॉल्यूशन बहुत ही आसानी से हो जाएगा, उसके आगे कहीं कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। देखिए कैसे कुछ भी पूछेगा आप सबसे पहले रिलेशन लगाना सीखिए। ये बाहर की ओर देख रहा है तो ए के, ए के दाएं ए के बाएं है, दाएं नहीं, ए के बाएं एफ है, ए के बाएं एफ है, ठीक है, क्योंकि आपका एंटी क्लॉकवाइज जो है बाहर की ओर देख रहे हैं तो बाएं हो जाता है। ए के बाएं एफ है, एफ के बाएं ई है, ई के दाएं, ई के दाएं डी है। तो यही आप जो है यहां से रिलेशन लगा सकते हैं। सी के बाएं जो है बी है, सी के दाएं, दाएं ए है, तो ऐसे ही रिलेशन लगाना होगा। क्वेश्चन में ही पूछेगा ई का एफ से क्या संबंध है, या तो दे देगा कौन सही स्थिति दिखा रहा है निम्नलिखित ऑप्शंस में से, तो कौन व्याख्यान सही कह रहा है, तो आपको इसी डायग्राम के अनुसार देखना होगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने बाहर देखा, मिक्सिंग देखा, अब हम लोग देखते हैं कि कैरम खेलते हुए व्यक्तियों को हम लोग देख लेते हैं थोड़ा, कैरम कैसे खेलता है लोग, ठीक है। कुछ लोगों को हम अब कैरम खिला लेते हैं। चार व्यक्ति एक्स वाई जेड और ए। चार व्यक्ति एक्स वाई जेड चतुर्भुजाकार टेबल पर बैठे हैं, ये कह सकता हो, या कैरम खेल रहे हैं चार लोग, ये भी कह सकता है, ठीक है। तो प्रश्न का अपना एक तरीका होता है कि कैसे पूछना है। तो चतुर्भुजाकार यानी जिसके चार भुजा हो, एक आयत मान लीजिए, वर्ग मान लीजिए, जो मानना है, चार आ-, क्या कहते हैं, चार क्षेत्र हैं अपने अपने, ठीक है। एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, चार भुजा वाले हैं, ठीक है। एक टेबल है, टेबल राउंड भी होता है, चतुर्भुजाकार भी होता है। अब क्या है, चारों जो है जगह पर, स्थान पर, चारों भुजाओं पर लोग बैठे हुए हैं। आपके सामने कंडीशन रखेगा, ए जेड का अपोजिट नहीं है, अपोजिट नहीं है, ठीक है, ए जेड का अपोजिट नहीं है। दूसरा क्या रख सकता है, एक्स वाई के बगल में बैठा है, में दाएं बैठा है, ठीक है। ऐसे आपके सामने कुछ कंडीशन रखेंगे जिसके आधार पर इन चारों को एक्स वाई जेड और ए को बैठाना होगा आपको। चलिए देखते हैं, ए जेड का अपोजिट नहीं है। मान लीजिए अगर ए यहां पर है तो जेड क्या होगा, यहां पर होगा, ठीक है, या तो यहां भी हो सकता है, लेकिन यहां पर जेड कभी भी नहीं होगा। ये इससे निश्चित हो गया कि अपोजिट डायरेक्शन में आमने सामने नहीं बैठा हो। अपोजिट कहने का मतलब है सामने, विपरीत में, ठीक है, सामने नहीं बैठा हो। अब एक्स वाई के बगल में दाएं है, एक्स वाई के बगल में दाएं है, अब कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर या यहां पर एक्स आदमी क्या कहते हैं जेड होना है। अब इससे डिसाइड कर लेते हैं एक्स के बगल में दाएं, एक्स के बगल में दाएं, तो चलिए यहीं पर एक्स रख लेते हैं भाई, एक्स कहीं भी रख लें, ठीक है, एक्स के बगल में दाएं, तो एक्स के बगल में दाएं यहां पर, एक्स के बगल में दाएं, चलिए जेड को भी रखते हैं यहां पर, एक्स के बगल में दाएं, एक्स के बगल में, एक्स वाई के बगल में दाएं, अरे यार सॉरी, एक्स वाई के बगल में दाएं, तो वाई के बगल में दाएं, तो दाएं तो यही हो गया ना, एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज बाएं हो जाता है, क्योंकि सारा का सारा मुख हम लोग अभी मान के चल रहे हैं कि अंदर की ओर है, टेबल पर बैठे हैं, ठीक है। तो जब तक कुछ नहीं कहा जाए, यानी कि केंद्र की ओर देख रहे हैं, अपोजिट नहीं देख रहे हैं। सबसे पहला कंसेप्ट यही है, जब तक कुछ कहा नहीं जा रहा हो तो हमें यही मानना है कि अंदर की ओर देख रहे हैं, बाहर की ओर नहीं देख रहे हैं, ठीक है। तो y के दाएं x हो गया, y के दाएं x है। अब देखिए क्वेश्चन में कुछ नहीं रहता है विशेष में, अगर यहां पर x है तो यहां पर z होगा नहीं, z यहां पर होगा, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है y यहां पर हो और x यहां पर है, ठीक है, y यहां पर हो और x यहां पर हो सकता है, ऐसा भी आकार बन सकता है। तो आपके सामने तीसरा क्लाउज, आपके सामने तीसरा क्लाउज लगा देगा कि x के दाएं a है, ठीक है, x के दाएं a है, यानी कि तुरंत दाएं, अगर कह दे सिर्फ दाएं है तो तुरंत दाएं, जस्ट उसके बाद दाएं। तो अब x के तुरंत दाएं, अगर यहां पर x है तो यहां पर तो a है नहीं, लेकिन यहां पर अगर x है तो यहां पर a एकदम से बैठा हुआ है।
ठीक है, तो इसके आधार पर ये सॉल्यूशन आपका सही हो गया। आपके आधार पर, मतलब इस क्वेश्चन के आधार पर ये सॉल्यूशन आपका एग्जैक्ट सही हो गया। अब इसमें क्या क्वेश्चन रहता है भैया, तो एक दूसरे के आमने सामने कौन है, ए वाई आमने सामने है, एक्स और जेड आमने सामने है। इसमें ऐसे ही प्रश्न लगभग पूछे जाते हैं। ठीक है, विशेष नहीं रहता है, चार ही लोग हैं तो कितना चीज पूछेगा भाई, ये नहीं दाएं कौन है ऐसा भी पूछ सकता है, बाएं कौन है, तो आराम से सॉल्व हो जाएगा, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आपको इसको ऐसे ही बनाना है, जैसा कथन कह रहा है उसी के आधार पर आपको आगे बढ़ते जाना है। ठीक है, अब क्या हो सकता है और क्या हो सकता है, देखिए बहुत बड़ा व्यापक क्षेत्र है इसका, Sitting Arrangement जो है बहुत तरह से पूछा जाता है। अब देखिए ये कोने पर बैठा दिया, चारों कोने पर लोग हैं, चारों भुजा पर लोग हैं, ऐसे भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है कि एक चतुर्भुजाकार टेबल है, वहां पर कैरम की चर्चा नहीं होगा, चतुर्भुजाकार टेबल है, चारों कोनों पर चार व्यक्ति हैं और चारों भुजा पर चार व्यक्ति हैं, ऐसा भी कह सकता है चार भुजा पर चार व्यक्ति हैं और चार कोनों पर चार महिलाएं हैं। ठीक है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि चार भुजाओं पर चार व्यक्ति हैं, सबों का मुख बाहर की ओर है, सबों का मुख बाहर की ओर है और सभी महिलाओं का मुख अंदर की ओर है, सभी महिलाओं का मुख अंदर की ओर है। तो इसका सॉल्यूशन करें। ठीक है, तो Sitting Arrangement जो है दिए गए कथन के अनुसार हमें आसानी से कर देना है। ऐसे प्रश्नों को हम लोग क्वेश्चन में देखेंगे। ठीक है, कुछ नहीं है, सेम है जैसा कि वृत्ताकार में हम लोगों ने देखा round table में, वैसा ही जस्ट कंसेप्ट है ये, क्योंकि एकदम round table ही ऐसे में बन जाता है। ठीक है, same to same round table ही ये बन गया। ठीक है ना, अब क्या है, एक आएगा आपके सामने A B C D E, पांच लोग बैठे हुए हैं, फलाना फलाने के बगल में है, ए बी के बगल में है, सी बी के बगल में नहीं है, डी ई के बगल में नहीं है। इस क्रम को तैयार करें और पूछेगा इसके आधार पर, दिए गए वक्तव्य के आधार पर ए का स्थान बी से क्या है या बी का स्थान सी से क्या है। अब क्या है, अपोजिट भी इसका दे सकता है, पांच लोग इधर बैठे हैं, पांच लोग इधर बैठे हैं, तो आप इसको सॉल्व करें। ठीक है, तो इससे संबंधित जो है अब हम लोग लाइनिंग वाला अगले क्लास में देखेंगे। ठीक है ना, तब तक के लिए आप सभी प्यारे मित्रों का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।